दोस्तो मेरी चैनल में आप सबका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको यह तुरेंट डिजाइन बुनकर बताऊंगी तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बिल आइकन को भी दबाए ताकि मैं जो कोई भी वीडियो अपलोड करूँ उसे आप असानी से देख पाए तो दोस्तों आएए इसे बुनते हैं और देखते हैं एडिजाइन कैसे बुनाएगा तो मैंने यहाँ पे इस तरह का तुरंट पटी बुना है तो इसका तुरंट पटी मैंने बुनते हुए भी डाला है तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं और इस तरह का मैंने भी भी बनाते हुए अपने चैनल पे अपलोड किया है तो इसे भी अगर आप नहीं जानते हैं तो मेरे चैनल में चेक कर ले आपको वहाँ सब मिल जाएगा तो देखिए हमने इस तरह से पाच भी बनाए है आप अपने डोर के हिसाब से आप यहाँ पे भी बनाए और पट्टी के लेंद रखे और हमने यहाँ पे इस तरह लरी का यूज किया है और छोटे छोटे फ्लावर्स यहाँ पे हमने एड़ किया इसमें तो देखिए यहाँ पे हमने सब में इस लरी का यूज किया है ता आप इस लरी को सिख जाने के बाद से आप इसी बहुत तरह का डिजाइन आप खुद से बुन सकती है बना सकती है तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमने स्टार्टिंग में चार बुना है फिर हम यहाँ पे बढ़ाते गए है यहां पर हर एक step में हमें बढ़ाना है और देखें यहां पर हमने सब में बढ़ाए है और उसके बाद से यहां पर हमने यह जो बीच का गैपिंग है हमने यहां पर तो इस तरह से जब आप भी बुने तो बीच पीच में तीन चैनल लेकर इसे हम जोईन करेंगे इस तरह से हमें तो हम यहां पर आपको एक लरी बुन के बताएंगे इसकी हेल्प से आप इस तरह का पूरा तुरेंट डिजाइन बना सकती है तो हमने यहां पर वाइट कलर उनक आयूश किया है इस तरह से हमें पहले उनको एक करना है इस तरह से उसके बाद से हम यहां पर तिन चैनल बुनेंगे और यहां पर देखिए फंदे को हम यहां पर थोड़ा बढ़ा करेंगे इस तरह से हमें थोड़ा बढ़ा करना है इस तरह से उसके बाद से हम इसी जॉइंड नहीं करना है इस तरह से थोड़ा बढ़ा करेंगे और फंदे लेकर हमें इसमें से छे बार निकालना है आप इसे जदा भी निकाल सकते हैं हमने यहां पर इस सिक्स टाइम बार इसे लिया है तो इस तरह से हमें इसमें से छे बार निकालना है तो इस तरह से निकालेंगे हम और यहां पर फिर से एड नहीं करना है हमें फिर से इसे फंदे को थुदा बड़ा करना है और सेम हमें इसे तरह से रिपीट करना है जिसे हमने इसे नीचे बुना था तो इस तरह का आप वहां पर देख ले हमें कितना लेंद में बनाना है उस हिसाब से आप लरी बूलने सिम इसी तरह से हमें लरी बनाना है और तो आप अच्छे से देखी और समझी कि यह किस तरह से लरी बनेगा कि अ अच्छे से दो के देखी है झाल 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 है तो ज्वायन करने के लिए हम यहां पे तीन चैन बुन लेंगे और दिखे ए कि इस तरह से हमें यहां पर है कि ज्वायन करना है तो से इसी तरह से हमें आगे बुनना है तो तिन चैनल लेकि इसे जॉइन कर देंगी और यहां पर हम इसे जितना लेयर में बढ़ाना चाहें हम बढ़ा सकते हैं तो इस तरह से डिजाइन बनेगा और देखे बढ़ने के बाद से इस तरह से देखिया तो आप देख सकते हैं कितना इजी और बहुत ही सिम्पल तरीके से तुरन डिजाइन बन जाती है तो आप अगर मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों मेरे वीडियो के लाइक एंड शेयर करना न भूले तो इस तरह से बुनाई करने के बाद से हमारे तुरेंट डिजाइन इस तरह से दिखेगा आप देख सकती है यह पुरा रेडि किया हुआ तुरेंट डिजाइन है तो दोस्तों एक वीडियो कैसे लागा मेरे कॉमेंट्स बक्स में मुझे जरूर बताएं और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए बुनाई के साथ थैंक यूँ कर दोस्तों में मुझे जरूर दोस्तों मिलते हैं